Hello friends, welcome to Jarvis campus. आज हम बात करने वाले कि जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन हम पढ़ रहे हैं, राइट, उसके टाइप्स के बारे में बात करने वाले अकॉर्डिंग टू टर्म्स। यानी कि हमने बात की थी कि जो एक्सप्रेशन है वो टर्म्स के अकॉर्डिंग ही हम बोलते हैं कि जैसे कि तीन टर्म का है या फोर टर्म का है, ऐसे बोल सकते हैं। तो इसी तरह से यहाँ पे जो जितने टर्म्स होते हैं ना, उसके ही अकॉर्डिंग यहाँ पे टाइप्स बनते हैं। जैसे कि मोनोमियल हो गया, बाइनोमियल हो गया, ट्राइनोमियल और एक है पॉलिनोमियल। यानी कि यहाँ पे मोनोमियल या और यहाँ पे अब इस नेम को अगर हम डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो मोनोमियल, मोनो, मोनो यानी कि आप क्या सोच पाओगे, वन नंबर। यस ऑब्वियसली जिस एक्सप्रेशंस में वन एंड ओनली वन, क्या बोल रहा हूँ, one and only one term हो, उस एक्सप्रेशंस को हम बोलेंगे मोनोमियल। इसी तरह से बाइनोमियल, बाइनोमियल यानी कि बाय, बाय यानी कि टू, टू, यानी कि यहाँ पे ध्यान में रखना है कि जिस भी एक्सप्रेशंस में टू टर्म्स होंगे, जिस भी एक्सप्रेशंस में टू टर्म्स होंगे, उन सभी एक्सप्रेशंस को हम बाइनोमियल कहेंगे। तो यहाँ पे जैसे मोनोमियल हो गया, बाइनोमियल हो गया और ट्राइनोमियल, ट्राई यानी कि तीन टर्म वाला यहाँ पे एक्सप्रेशंस। और ये जो पॉलिनोमियल है वहाँ पे क्या होगा, तो कि पॉलिनोमियल यानी कि ये सभी एक, दो और तीन, तीनों के तीनों को हम पॉलिनोमियल भी कह सकते हैं, राइट। और अगर कोई और यहाँ पे एग्जांपल देना हो, जैसे कि यहाँ पे हमने फोर टर्म्स का यहाँ पे कोई एक्सप्रेशन ले लेते हैं तो उसको क्या बोलेंगे, पॉलिनोमियल बोलेंगे। जैसे कि यहाँ पे एक सिंपल सी डेफिनेशन दे सकते हैं कि तीन या तीन से ज़्यादा, तीन या तीन से ज़्यादा जितने भी टर्म्स वाले एक्सप्रेशंस होंगे उन सभी को हम क्या कहेंगे, पॉलिनोमियल कहेंगे, राइट। तो यहाँ पे मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल और पॉलिनोमियल के एग्जाम्पल्स आपको दिख रहे हैं, राइट। ये जो एग्जाम्पल्स है उसके अंदर आप देख पा रहे होंगे कि जहाँ पे भी बाइनोमियल के एग्जाम्पल आपको दिख रहे हैं वहाँ पे हर एक एक्सप्रेशंस में only and only two terms ही होंगी, राइट। और जहाँ पे पॉलिनोमियल है वहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा कोई भी टर्म्स हो सकती है, पर मिनिमम तीन से ज़्यादा ही होंगी, आप देख पा रहे होंगे, राइट। तो इसी तरह से हमने यहाँ पे क्या किया, तो कि according to terms algebraic expressions के टाइप्स यहाँ पे पता लगा लिए। साथ ही साथ यहाँ पे आप लोगों ने कुछ इस तरह से भी एक्सप्रेशंस देखे होंगे, राइट। तो उसमें हमें यहाँ पे लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स कौन सी होती है वो यहाँ पे अभी पता लगाते हैं। तो इस तरह से हमने यहाँ पे टाइप्स ऑफ एक्सप्रेशंस यहाँ पे सीख लिए। अभी यहाँ पे हम बात करने वाले कि ये जो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस हमने पढ़े, जैसे कि मोनोमियल हो गए, बाइनोमियल हो गए, उन दोनों का अगर एडिशन करना हो तो एडिशन कैसे हो सकेगा, या फिर उनका सब्ट्रैक्शन करना हो तो वो सब्ट्रैक्शन कैसे हो पाएगा, कैसे अप्लाई करेंगे, उसके लिए क्या करना होगा, वो सब जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.